नमस्कार आप दिख रहे हैं केवाएनपोस.टकॉम बिहार के अररिया में मंगलवार को एक दर्दनाक हाथसे में छे बच्चों की आग में चलने से मौत हो गई है जिसके बाद पूरे इलाके में गम का महौल है अररिया के पलासी स्थित कवया गाउं का यहाथसा उस वक्त हुआ जब बेहत कम उम्र के कुछ बच्चे एक जोपडी में बुट्टा पका रहे थे तबी एक चिंगारी से जोपडी ने आग पकड़ी और देखते ही देखते आग फैल गई जानकरी के अनुसार बच्चों के माता पिता उस दोरान खेतों में काम के लिए गए हुए थे आग देखकर ग्रामीनों ने तुरंट इस पर कावू पाने की कवायद शुरू की अलाकि तब तक काफी देर हो चुकी थी इस भीशन आग में उन मासुम बच्चों को निकलने का मौका भी नहीं मिला और उन 6 बच्चों की जोलस कर मौत हो गई इस घटना में जिन बच्चों की मौत हुई है उनकी उम्र 3 साल से लेकर 6 साल के बीश थी जिसके बाद उनकी लाशों को देखकर परिवार समेट पूरा गाउं इस सदमे से उबर नहीं पा रहा है सूचना के बाद पलासी थाना पुलिस के साथ SPSDOP और सदर SDO मौके पर पहुंचे उन्होंने तुरंत बच्चों के शवों को कबजे मिले कर पूस्ट मोटम के लिए अररिया सदर अस्वताल बिजवाया इस गटना के बाद मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने भी दुख जताया है उन्होंने इस हादसे में मारे गए बच्चों के फरिवार जनों को 4-4 लाख रुपए की आस्तिक साहता देने का आयलान किया है केवायनपूस.com के इस वीडियो में फिलाल इतना ही हमसे जुड़ा रहने के लिए बैल ऐकन दबा कर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर कीजिए